नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं प्रवीण बंसल और हम कर रहे हैं कक्षा बारहवीं लेखांकन, अध्याय तीन, साझेदार का प्रवेश। जैसे कि पिछले चरणों में हम यह देख चुके हैं कि जब भी कोई नया साझेदार किसी फर्म में प्रवेश लेता है तो उसको अपनी पूंजी के लिए कुछ रकम लानी होती है और ख्याति के लिए भी। तो आज हम इस चरण में यह सीखेंगे कि अगर कोई नया साझेदार कोई पूंजी लेकर आता है तो यह एक संभवतः एक विकल्प हो सकता है कि सभी साझेदार इस बात पे सहमति दें कि जो भी अब आने वाली नई फर्म में पूंजी होगी वह नए साझेदार द्वारा लाई गई पूंजी के हिसाब से ही हो, जिस चीज को हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। चलिए सीखते हैं इसको एक उदाहरण के रूप में। अ और ब एक फर्म में साझेदार हैं तथा दो एक के अनुपात में लाभ का विभाजन करते हैं। वे स को लाभ में एक बटे चार भाग के लिए शामिल करते हैं। देखिए, जैसे कि मैंने कहा, पूंजी का समायोजन नए साझेदार के प्रवेश के बाद नए साझेदार के अनुपात के हिसाब से होगा। यह उदाहरण इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए कराया जा रहा है। अ और ब एक फर्म में साझेदार हैं तथा दो एक के अनुपात में लाभ का विभाजन करते हैं। वे स को लाभ में एक बटे चार भाग के लिए शामिल करते हैं। स बीस हजार रुपये पूंजी के लिए लाता है। देखिए, प्रश्न आपको कहता है ए और बी दो पार्टनर हैं जिनका अनुपात दो और एक है और नया साझेदार जिसका नाम स या सी है वह बीस हजार रुपये पूंजी के लिए लाता है और उसका साझेदारी फर्म में जो अनुपात है वह होने जा रहा है एक बटे चार। फिर प्रश्न कहता है अ और ब की पूंजी क्रमश पैंतालीस हजार और पंद्रह हजार रुपये होगा। यह निर्णय लिया गया कि साझेदारों की पूंजी नए लाभ विभाजन अनुपात के अनुसार होगी। अ और ब की नई पूंजी ज्ञात कीजिए तथा इसे मानते हुए रोज नामचा प्रविष्टियां कीजिए। देखिए, नया साझेदार जिसका नाम सी है वह एक बटे चार हिस्से के लिए आता है, अर्थात जो कुल पूंजी है वह बीस हजार गुणा चार अस्सी हजार होनी चाहिए।
अगर कोई नया साझेदार एक बटे चौथे हिस्से के लिए आता है तो कुल पूंजी बीस हजार के हिसाब से अस्सी हजार होनी चाहिए। अब आप अ और ब यानी ए और बी की पूंजी इस अस्सी हजार के हिसाब से नए अनुपात में बनाने वाले हैं। देखते हैं कैसे। ए, बी और सी। जैसा कि हमें ज्ञात है कि नया साझेदार जिसका अनुपात एक बटे चार है, तो बाकी के साझेदारों के लिए जो हिस्सा बचता है वह है तीन बटे चार, जिसको यह अपने पुराने अनुपात जो कि दो और एक है इसमें रखना पसंद करेंगे, जिसके लिए मुझे तीन बटे चार के तीन टुकड़े करने होंगे, जिसमें से दो टुकड़े ए रखता है और एक टुकड़ा बी रखता है। ऐसा करने से ये जो नया अनुपात हमारे सामने आता है वह है छः तीन तीन अर्थात दो एक एक। अब जो नई पूंजी, जो कुल पूंजी अस्सी हजार रुपये तय हुई, उसके अंदर ए, बी और सी अपने इसी अनुपात में इसको बनाने वाले हैं। अस्सी हजार गुणा दो बटे चार अर्थात चालीस हजार, अस्सी हजार गुणा एक बटे चार अर्थात बीस हजार, अस्सी हजार गुणा एक बटे चार अर्थात बीस हजार। यह होगी नए साझेदारी फर्म में बाकी के सभी साझेदारों की पूंजी। ए चालीस, बी चालीस, सी बीस हजार। प्रश्न ने पहले ही आपको कहा कि अ की पूंजी पैंतालीस हजार और ब की पूंजी पंद्रह हजार है। अब यहाँ पे विद्यार्थियों को ध्यान देना चाहिए, अ जिसकी पूंजी पहले से ही पैंतालीस हजार निकाली जा चुकी है, उनकी पूंजी चालीस हजार हो गई है, अर्थात ए फर्म में से पांच हजार निकाल करके ले जाएंगे। और ब या बी जिनकी पूंजी पंद्रह हजार है, उनकी पूंजी बीस हजार रुपए तय की गई है। अब यह फर्म में पांच हजार रुपए लेकर के आएंगे और यही कहलाता है पूंजी का समायोजन। चलिए इस समायोजन को और अच्छे तरीके से सीखने के लिए एक और उदाहरण किया जाए। अ, ब और स एक फर्म में साझेदार हैं और तीन दो एक के अनुपात में लाभ का विभाजन करते हैं। वे द को फर्म में एक बटे चार भाग के लिए प्रवेश देते हैं। देखिए, ए, बी और सी, और नया साझेदार जिसका नाम है द, उसको हम डी बोल सकते हैं। डी एक बटे चार हिस्से के लिए फर्म में प्रवेश करता है। जब वह एक बटे चार के लिए प्रवेश कर रहा है तो वह इस एक बटे चार को प्रश्न के अनुसार एक बटा आठ अ से लेता है या ए से लेता है और एक बटा आठ बी से लेता है। तो चलिए सबसे पहले हमको लाभ अनुपात का ज्ञात होना चाहिए। जैसे कि प्रश्न ने पहले से ही तय कर दिया है कि वह ए और बी से एक बटा आठ और एक बटा आठ लेगा। तो देखते हैं नया अनुपात क्या होगा। ए का बनता है नौ बटे चौबीस, बी के लिए यह अनुपात बनेगा पाँच बटे चौबीस, और क्योंकि सी किसी तरीके का कोई त्याग नहीं कर रहा तो यह सी चार बटे चौबीस और डी छः बटे चौबीस। तो कुछ इस तरह जो नया अनुपात चारों साझेदार के लिए आया वह आता है नौ पाँच चार छः। अब देखते हैं प्रश्न क्या कहता है। प्रश्न कहता है फर्म की कुल पूंजी एक लाख बीस हजार रुपये निर्धारित की जाती है। देखिए, पिछले उदाहरण में हमें यह बताया गया था कि पूंजी का समायोजन नए साझेदार के हिसाब से हो। अब इस उदाहरण में हमें चारों साझेदारों की कुल पूंजी पहले से ही प्रश्न में दी गई है और इस तरह हम नए साझेदार की पूंजी को भी पता लगा पाएंगे और यह भी जान पाएंगे कि पुराने साझेदार अब किस पूंजी के साथ काम करने वाले हैं। ए, बी, सी और डी नौ बटे चौबीस एक लाख बीस हजार के लिए, जो बनता है पैंतालीस हजार। और आप साथ साथ में प्रश्न में यह भी देख सकते हैं कि अ की या ए की जो पहले पूंजी है वह है चालीस हजार, लेकिन अब उनकी पूंजी जो तय करी गई है वह तय करी गई है पैंतालीस हजार। इसका मतलब ए को पांच हजार रुपये फर्म में और लाने होंगे। अब जब बात करेंगे बी की, तो अनुपात के हिसाब से बी की पूंजी जो तय हुई है वह है पच्चीस हजार, परंतु पहले से ही बी की पूंजी प्रश्न में पैंतीस हजार रुपए दी गई है। इसका मतलब बी दस हजार रुपए फर्म से लेके चले जाएँगे। सी अनुपात के हिसाब से बीस हजार रुपए की पूंजी तय करवाते हैं, परंतु प्रश्न में पहले से ही उनकी पूंजी तीस हजार रुपए दी गई है। तो अब सी भी फर्म में से दस हजार रुपए निकाल करके ले जाएँगे और जो नया साझेदार है जिसका नाम डी है, अनुपात के हिसाब से इन सज्जन को तीस हजार रुपए पूंजी के लिए लाने के लिए कहा जाएगा। तो कुछ इस तरह हम पूंजी का समायोजन किया करते हैं। चलिए अब शुरू करते हैं एक नया उदाहरण जिसके अंदर हम पुनर्मूल्यांकन खाता, साझेदारों के खाते और तुलन पत्र सभी को पूंजी के समायोजन के हिसाब से करेंगे। आप देख सकते हैं आपके सामने एक प्रश्न है। अ और ब एक फर्म में साझेदार हैं तथा दो एक के अनुपात में लाभ का विभाजन करते हैं। स फर्म के लाभ में एक बटे चार भाग के लिए प्रवेश करता है। वह फर्म में तीस हजार रुपए की पूंजी लेकर आएगा। अब ध्यान दीजिएगा, और अ और ब की पूंजी उनके लाभ विभाजन अनुपात के आधार पर समायोजित की जाएगी। यह प्रश्न है पूंजी के समायोजन का। अब ध्यान से देखिए, अ, ब और स, ए, बी और सी। जैसे कि सी एक बटे चार हिस्से के लिए फर्म में प्रवेश लेता है, तो जो बचा हुआ हिस्सा है वह है तीन बटे चार, जिसके हम तीन टुकड़े करते हैं क्योंकि पुराने साझेदार दो अनुपात एक में कार्यरत थे, जिसमें से दो हिस्से ए रखता है और एक हिस्सा बी रखता है। तो इस हिसाब से जो नया अनुपात बना वह बना छः तीन तीन, अर्थात दो एक एक। और अब सी जो कि नया साझेदार है वह तीस हजार रुपये पूंजी के लिए लाता है और आप देख चुके हैं वो एक बटे चौथे हिस्से के लिए ही फर्म में प्रवेश ले रहा है। अगर कोई साझेदार एक बटे चार हिस्से के लिए तीस हजार रुपये की पूंजी लेकर आता है तो इसका मतलब यह हुआ कि नई फर्म की जो कुल पूंजी है वह होने जा रही है तीस हजार गुणा चार अर्थात एक लाख बीस हजार रुपये। अब नए अनुपात में इस एक लाख बीस हजार की पूंजी को बांटा जाएगा और नया अनुपात है दो अनुपात एक अनुपात एक, जिसमें यह पूंजी बटेगी। साठ हजार ए के लिए, तीस हजार बी के लिए और तीस हजार सी के लिए। तो यह हुई तय पूंजी। और जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, यह प्रश्न आपके पास एक पूरा प्रश्न है जिसमें पुनः मूल्यांकन खाता भी बनेगा और साझेदारों के खाते भी बनेंगे। और साझेदारों के खाते बनने के बाद आपको पता लगेगा कितनी पूंजी होनी चाहिए, जो पहले से ही हमने तय कर ली है, साठ हजार, तीस हजार और तीस हजार। अब मान लीजिए सभी खाते बनाने के बाद आप यह जान पाते हैं कि जो ए या अ की पूंजी है वह होती है सत्तर हजार, लेकिन जो तय की गई पूंजी है वह है साठ हजार। तो यहाँ ए को दस हजार रुपये और लाने को कहा जाएगा। तो चलिए प्रश्न को आगे बढ़ाते हैं। प्रश्न का तुलन पत्र आपके सामने है। जैसे कि आप देख सकते हैं, आपके पास कैश है, बैंक का कैश है, विविध देनदार जिनसे आपने पैसा लेना है, स्टॉक, फर्नीचर, मशीन व भवन। यह चीज़ें आपके तुलन पत्र में पहले से ही दी हुई हैं। अब प्रश्न ने कुछ शर्तें भी रखी हैं, जैसे जो नया साझेदार है वह बारह हजार रुपये ख्याति के लिए लाएंगे और जो भवन आपको चालीस हजार रुपये का दिखाई दे रहा है वह पैंतालीस हजार रुपये का हो गया है। जो मशीन पच्चीस हजार की दिख रही है वह तेईस हजार रुपये की हो चुकी है। देनदारों पर छः प्रतिशत की दर से डूबत ऋण के लिए प्रावधान बनाना है और चालू खाते खोलकर अ, ब और स की पूंजी का समायोजन करना है। मुख्य रूप से चौथी शर्त इस प्रश्न की विशेषता है। यह तो हम सभी जानते हैं कि पुनः मूल्यांकन खाता कैसे बनता है, तो आइए उसी पे एक बार चर्चा कर लेते हैं और यह जो चौथी शर्त है इसके ऊपर हम खास तरीके से कुछ चर्चा करेंगे। भवन पैंतालीस हज़ार के हो चुके थे, जबकि तुलन पत्र में वह चालीस हज़ार पे ही दिख रहे थे। तो यह हुआ आपका पाँच हज़ार रुपये का एक लाभ। फिर मशीनरी पच्चीस हज़ार से तेईस हज़ार पे आई, यह हुआ दो हज़ार का घाटा। और आठ हज़ार के छह प्रतिशत के हिसाब से डूब जाने की आशंका रखते हैं, तो यह भी एक घाटा होता है। तो इनका निचोड़ यह निकलता है कि हमें पच्चीस सौ बीस रुपये का लाभ, और यह जो लाभ है पुनः मूल्यांकन खाते का लाभ, यह लाभ पुराने साझेदारों में पुराने अनुपात में बांटा जाता है, जो कि दो अनुपात एक में बटेगा। ए के लिए सोलह सौ अस्सी और बी के लिए आठ सौ चालीस। तो यह हुआ पुनः मूल्यांकन खाता पूरा। अब हम चाहते हैं कि हम साझेदार खाता बनाएं, परंतु उससे पहले मैं आपको प्रश्न में दी हुई पूंजी और बाकी की चीजें दिखाना चाहूंगा। प्रश्न में जो पूंजी है वह ए की पचास हजार और बी की बत्तीस हजार है और इनके पास एक सामान्य संचय है, अर्थात कुछ पुराने पैसों को इन्होंने बचा के रखा हुआ है। और यह चर्चा हम पहले ही कर चुके हैं, अगर कोई पुराना संचय है तो उस संचय पे पूर्णतः पुराने साझेदारों का पुराने अनुपात में ही हक होता है। और इस संचय का जो मूल्य है वह है छह हजार। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको फिर से एक बार याद दिला दूं कि हम पहले ही जान चुके हैं कि वह तीस हजार रुपये पूंजी के लिए लाएगा और प्रश्न ने कहा कि वह बारह हजार रुपये ख्याति के लिए लाएगा। तो देखते हैं साझेदारों का खाता। साझेदारों के खाते में सबसे पहली चीज ए और बी के खाते में उनकी पुरानी पूंजी लिखी गई। फिर जो हमने पूंजी के समायोजन के समय यह चर्चा की थी कि नया साझेदार तीस हजार रुपये लाएगा और ख्याति का जो बारह हजार रुपये का भुगतान नए साझेदार ने किया था उसके ऊपर पुराने साझेदारों का हक होता है, जो दो अनुपात एक है। बारह हजार रुपये को दो अनुपात एक में बांटा गया, जो आठ हजार ए को और चार हजार बी को दिया गया। उसके बाद हमने देखा जो पुराना संचय छह हजार रुपये, चार हजार और दो हजार, वह भी पुराने साझेदारों को ही दिया गया। पुनः मूल्यांकन के सोलह सौ अस्सी और आठ सौ चालीस भी पुराने साझेदारों को पुराने अनुपात में ही दिए जाएंगे।
और अब जो चौथी शर्त थी उसको करने का समय आ गया है। चौथी शर्त में आपको यह कहा गया था कि सभी साझेदारों की पूंजी नए साझेदार की लाई गई पूंजी के हिसाब से समायोजित की जाएगी। तो हमने प्रश्न के शुरुआत में ही यह बात पता लगा ली थी कि तीनों ही साझेदारों की पूंजी क्या होने वाली है, साठ हजार, तीस हजार और तीस हजार। अब आप अगर अ के जमा स्तंभ का योग देखें तो वह है तिरसठ हजार छह सौ अस्सी, जबकि उनकी जो तय पूंजी है वह है साठ हजार। तो विद्यार्थियों को चाहिए कि वह ये तय पूंजी पहले से ही लिख लें और यह जो छत्तीस सौ अस्सी रुपये का आपके पास एक घटा करके मूल्य मिला, वह छत्तीस सौ अस्सी रुपये इस साझेदार को इसके चालू खाते में भेजने होंगे। और ठीक इसी तरह बी, जिसकी पूंजी तय हुई थी तीस हजार, परंतु उसका योग आता है अड़तीस हजार आठ सौ चालीस, उसको आठ हजार आठ सौ चालीस रुपये अपने चालू खाते में लिखने होंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह राशि डेबिट साइड अर्थात नाम पे आपको दिखाई दे रही है। तो जब हम साझेदारों के चालू खाते बनाएंगे तो यह राशि डेबिट से क्रेडिट में भेज दी जाती है और कुछ इस तरीके से पूंजी का समायोजन किया जाता है। और अब आखिरी समय में हम तुलन पत्र बनाएंगे और उन सभी चीज़ों जिनके अंदर कोई शर्त नहीं थी वह वैसे ही लिख दी जाएंगी, और जैसे ये देनदार जिनके ऊपर आपने संदिग्ध ऋण बनाया, स्टॉक वैसे ही लिखा गया है, फर्नीचर वैसे ही लिखा गया है, मशीन की कीमत कम करके लिखी गई है शर्त के अनुसार, भवन की कीमत बढ़ा करके लिखी गई है शर्त के अनुसार, लेनदार उतने ही दिखाई दे रहे हैं, देय विपत्र उतने ही दिखाई देंगे। और अब आप देख सकते हैं जो पूंजी तय की गई थी वह आपको तुलन पत्र में दिखाई दे रही है, वह भी दायित्व की तरह। और ये जो चालू खाते अभी अभी आपने पता लगाए, यह भी बैलेंस शीट में यही दिखाई देंगे, क्योंकि यह भी क्रेडिट ठीक पूंजी खातों की तरह आपके सामने आए हैं। और इस तरह आपके तुलन पत्र के दोनों ही स्तंभों के योग एक पाए जाते हैं और इस तरह से हम अपने इस अध्याय को पूरा करते हैं। धन्यवाद।